नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel invest world में। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टेक्नोलॉजी की। जी हाँ दोस्तों, देखिए दोस्तों, जैसा कि पिछले कुछ समय से टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में काफ़ी बढ़िया विकास हुआ है और देखिए हर चीज़ में यहाँ पर टेक्नोलॉजी का यूज़ होता जा रहा है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे आप टेक्नोलॉजी का फ़ायदा उठा करके अभी अपनी एक इन्वेस्टमेंट को प्लान कर सकते हैं और फ्यूचर में एक बहुत ही बढ़िया mutual fund के द्वारा एक बढ़िया रकम वहाँ से बना सकते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे टेक्नोलॉजी से रिलेटेड एक बहुत ही बेहतरीन mutual fund के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जानेंगे उसकी पास्ट की परफॉर्मेंस, कितने बेहतर उसने पास्ट में रिटर्न्स दिए हैं और कितनी बढ़िया फ्यूचर में आपको फाइनेंशियल गोल्स को अचीव करने के लिए ये फंड आपके लिए कितना बढ़िया परफॉर्म कर सकता है। तो दोस्तों वीडियो का बहुत ही ध्यान से देखिएगा और अंत तक हमारे साथ बने रहिएगा। इस वीडियो का पर्पस बनाने का यही है कि आपको इस इन्वेस्टमेंट प्लान को काफ़ी आसान और सरल भाषा में समझाया जा सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं अपनी इस वीडियो को। देखिए आज की इस वीडियो में हम जिस mutual fund की बात करेंगे वो हमारा रहेगा SBI technology opportunities fund. देखिए दोस्तों, अब यहाँ पर बात करते हैं इस फंड के थोड़े एनालिसिस के बारे में। सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे इसके फंड साइज के बारे में, जो कि हमें यहाँ पर देखने को मिलता है तीन हज़ार दो सौ, तीन हज़ार आठ सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए का। देखिए दोस्तों, किसी भी फंड का फंड साइज हमें ये बताता है कि लोगों द्वारा अभी तक उस फंड में कितना पैसा इन्वेस्ट किया जा चुका है। वहीं अगर हम बात करें एक्सपेंस रेशियो की, तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है 0.85%। देखिए एक एनुअली मेंटेनेंस चार्ज होता है जो किसी भी फंड मैनेजर द्वारा उस फंड को मैनेज करने के लिए लिया जाता है। दोस्तों अगर हम बात करें इस फंड में आप कितना मिनिमम इन्वेस्टमेंट अपना इन्वेस्ट कर सकते हैं, सबसे पहले अगर हम यहाँ पर बात करें sip की, तो आप पाँच सौ रुपये से इस फंड में अपनी sip को शुरू कर सकते हैं। वहीं अगर हम बात करें Lumpsum अमाउंट की, तो Lumpsum अमाउंट आप पाँच हज़ार रुपये से इस फंड में शुरू कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, अगर हम यहाँ पर बात करें इस फंड के मार्केट कैप के बारे में, तो मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट हमें यहाँ पर लार्ज कैप में देखने को मिलता है, जो कि रहेगा 73.21% का। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें स्मॉल कैप की, तो यहाँ पर हमें इन्वेस्टमेंट देखने को मिलता है 12.8% का। वहीं अगर हम बात करें मिड कैप कैटेगरी की, तो यहाँ पर हमें इन्वेस्टमेंट देखने को मिलता है 12.68% का।
देखिए दोस्तों, अगर बात करें इन कैटेगरीज की तो सेबी द्वारा निर्धारित नियमों के अनुसार मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से जिन कंपनीज की रैंकिंग वन से लेकर हंड्रेड तक होती हैं वो सभी जो हैं लार्ज कैप कैटेगरी में आती हैं, और जिन कंपनीज की रैंकिंग वन ज़ीरो वन से लेकर टू फिफ्टी तक होती हैं वो सभी जो है मिड कैप कैटेगरी में आती हैं, और जिन कंपनीज की रैंकिंग टू फाइव वन से लेकर फाइव हंड्रेड तक होती हैं वो सभी जो है स्मॉल कैप कैटेगरी में आती हैं। दोस्तों अब बात करते हैं यहाँ पर इस फंड के कितने बढ़िया हमें यहाँ पर टॉप सेक्टर्स देखने को मिलते हैं। देखिए अगर हम यहाँ पर टॉप सेक्टर्स की बात करें तो टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है तो यहाँ पर टेक्नोलॉजी, सर्विसेज, कम्युनिकेशन जैसे हमें टॉप सेक्टर्स इस फंड के देखने को मिलते हैं। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें कि किन कंपनीज में ये mutual fund अपने पैसे को इन्वेस्ट करता है तो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है Infosys, Tata consultancy, Bharti Airtel, Tech Mahindra, H C L technologies, N I I T technologies. काफ़ी बढ़िया यहाँ पर हमें कंपनीज देखने को मिलती है जिनमें कि ये mutual fund अपने पैसे को इन्वेस्ट करता है। दोस्तों अब यहाँ पर बात करते हैं इस mutual fund के पास्ट के रिटर्न्स के बारे में। अगर हम यहाँ पर बात करें इस फंड के पास्ट के रिटर्न्स के बारे में तो देखिए अगर हम सबसे पहले यहाँ पर बात करें पास्ट के थ्री ईयर रिटर्न्स के बारे में तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं twenty point nine eight percent के। वहीं अगर हम बात करें पास्ट के फाइव ईयर रिटर्न्स की तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं twenty four point six one percent के। वहीं अगर हम बात करें इस फंड के एक ऑल ओवर रिटर्न्स के बारे में तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं twenty one point four seven percent के। काफ़ी बढ़िया हमें यहाँ पर इस फंड के एक ऑल ओवर रिटर्न्स देखने को मिलते हैं। दोस्तों ये था इस फंड का पूरा ही एक एनालिसिस। अब यहाँ पर एक कैलकुलेटर के माध्यम से कैलकुलेट करते हैं कि आप इस फंड में अपना Lumpsum या sip शुरू करते हैं एक सर्टेन अमाउंट कुछ समय के लिए, तो फ्यूचर में आपके लिए कितना बढ़िया परफॉर्मेंस दे सकता है। देखिए सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं sip की। यहाँ पर हम sip का अमाउंट लेकर चलेंगे मात्र दो हज़ार रुपये प्रति महीना का। अगर बात करें रिटर्न्स की तो देखिए मैं यहाँ पर रिटर्न्स मात्र 18% के लेकर चलूँगा। हो सकता है कि फ्यूचर में आपको 18% से भी ज़्यादा के रिटर्न्स देखने को मिले, लेकिन मैं अपनी वीडियोस में रिटर्न्स थोड़े कम ही लेकर चलता हूँ। देखिए mutual funds में रिटर्न्स की कोई गारंटी नहीं होती, पास्ट के रिटर्न्स हमें कभी भी फ्यूचर के रिटर्न्स की कोई गारंटी नहीं देते, इसीलिए मैं अपनी वीडियोज़ में रिटर्न्स थोड़े कम ही लेकर चलता हूँ। अब बात करते हैं यहाँ पर ड्यूरेशन के बारे में। देखिए हम यहाँ पर दो ड्यूरेशन लेकर चलेंगे। पहली ड्यूरेशन रहेगी हमारी 15 ईयर्स की और दूसरी ड्यूरेशन रहेगी हमारी 20 ईयर्स की। अगर बात करें 15 ईयर्स की तो यहाँ पर जो आपका अमाउंट इन्वेस्ट होगा वो इन्वेस्ट होगा 3.6 लाख का, और जो फाइनल अमाउंट आपका यहाँ से बनेगा वो बनेगा 18.38 लाख का। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें 20 ईयर्स की तो यहाँ पर जो आपका अमाउंट इन्वेस्ट होगा वो इन्वेस्ट होगा 4.8 लाख का, और जो फाइनल वैल्यू आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी वो यहाँ पर देखने को मिलेगी 46.87 लाख का। देखिए 45 लाख रुपए से भी ज़्यादा का अमाउंट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा मात्र दो हज़ार रुपये की sip से। अब हम बात करते हैं यहाँ पर Lumpsum की। देखिए Lumpsum अमाउंट हम यहाँ पर लेकर चलेंगे पचास हज़ार रुपये का।
अगर बात करें ड्यूरेशन की, तो ड्यूरेशन हम यहाँ पर लेकर चलेंगे 20 ईयर्स की। देखिए रिटर्न्स हम यहाँ पर भी 18% के लेकर चलेंगे। तो जो 20 सालों में आपकी अमाउंट यहाँ पर बनेगी वो यहाँ पर बनेगी 13.7 लाख की। वहीं अगर ड्यूरेशन को आप बढ़ा दें, मान लीजिए ड्यूरेशन आप यहाँ पर 25 ईयर्स की कर लें, तो जो आपकी अमाउंट यहाँ पर बनेगी वो यहाँ पर बनेगी 31.33 लाख की। 30 लाख रुपए से भी ज़्यादा का अमाउंट आपको यहाँ पर भी देखने को मिल सकता है मात्र पचास हज़ार रुपये के Lumpsum से। दोस्तों यही खासियत होती है लॉन्ग टाइम इन्वेस्टमेंट की। अगर आप अपने पैसे को या अपने इन्वेस्टमेंट को लॉन्ग टाइम के लिए इन्वेस्ट करते हैं तो फ्यूचर में आपको एक बैलेंस वे में रिटर्न्स भी मिलेंगे और एक अच्छी खासी अमाउंट आप अपने फ्यूचर के लिए वहाँ से बना पाएंगे। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प हुई होगी, वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रही होगी। देखिए दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे, हमारा काम अच्छा लगे, तो हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप लोगों का भी कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है, किसी तरह का कोई पोर्टफोलियो एनालिसिस है जो कि आप हमारे चैनल पर चाहते हैं, तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। बाकी दोस्तों educational purpose, educational purpose video आपके लिए बनाई गई है, किसी भी तरह की इन्वेस्टमेंट से जुड़ी हुई एडवाइस ये वीडियो नहीं देता है। बाकी दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।